हेलो बच्चों, आज हम करेंगे NCERT class third English का chapter he is my brother. Once upon a time there was a small hill. एक बार की बात है, एक छोटी पहाड़ी थी। स्मॉल हिल होता है छोटी पहाड़ी। A path went up the hill और एक रास्ता उस पहाड़ी तक जाता था। पाथ होता है छोटा सा रास्ता। It went through thick and lovely woods of pine and fir trees. और ये रास्ता जहाँ से होता हुआ जाता था वहाँ पर मोटे और प्यारे पाइन और फर के पेड़ थे। थिक होता है मोटे, लवली होता है प्यारे। People often walked on it to a holy place. और इस रास्ते से होते हुए लोग अक्सर एक पवित्र स्थान पर जाते थे। होली प्लेस होता है एक पवित्र स्थान, ऑफन होता है अक्सर। One day when the sun shone high in the sky, एक दिन जब सूरज आसमान में ऊपर चमक रहा था, शोन का मतलब होता है चमकना। Many people were seen climbing up the hill. बहुत सारे लोग पहाड़ी के ऊपर चढ़ रहे थे। क्लाइंबिंग होता है चढ़ना। They were climbing slowly and carefully, और वे बहुत ही धीरे से और ध्यान से चढ़ रहे थे। स्लोली होता है धीरे से, केयरफुली होता है ध्यान से। A girl also climbed the hill with them. उनके साथ में एक लड़की भी चढ़ रही थी पहाड़ी पर। हर नेम वॉज मीना, और उस लड़की का नाम था Meena. Meena was twelve years old. Meena की उम्र बारह साल थी। She carried a small boy on her back, और उसने अपनी पीठ पर एक छोटे से लड़के को भी उठा रखा था। कैरिड का मतलब होता है किसी को उठाना या किसी को लेके जाना। He was four years old, और उस लड़के की उम्र चार साल थी। His hair was curly, उसके बाल घुंघराले थे। कर्ली का मतलब होता है घुंघराले। His eyes were black, उसकी आंखें काली थी। And his face was as fresh as the morning dew, और उसका चेहरा इतना फ्रेश था, इतना ताज़ा था जैसे कि मॉर्निंग ड्यू होती है, सुबह की ओस होती है। ड्यू बोलते हैं ओस को। As the sunshine danced through the trees, Meena climbed the hill slowly and steadily. Dance का मतलब होता है नाचना, सनशाइन होती है सूरज की धूप। तो जब सूरज की धूप पत्तों के बीच से, पेड़ों के बीच से नीचे आ रही थी तो वो ऐसा लग रहा था जैसे तो वो डांस कर रही हो। उस समय मीना धीरे धीरे तेजी बनाए हुए पहाड़ी के ऊपर चढ़ रही थी। स्लोली होता है धीरे धीरे, स्टेडली होता है तेजी से। मीना वॉज हैप्पी, मीना खुश थी। The boy was also happy, और जो लड़का था वो भी खुश था।
A man in the group looked at Meena. और जो ग्रुप लोगों का पहाड़ी के ऊपर जा रहा था उसमें से एक आदमी ने मीना को देखा। He felt sorry for her. उसको उसको देखकर, मीना को देखकर बहुत बुरा लगा। सॉरी का मतलब होता है किसी से माफ़ी मांगना और सॉरी फील करने का मतलब होता है बुरा लगना। ही आस्क्ड हर, तो उस आदमी ने मीना से पूछा, my child why are you carrying a boy on your back? कि बच्चे तुमने अपनी पीठ पर एक लड़के को क्यों उठा रखा है? Don't you feel his load? क्या तुम्हें उसका वजन फील नहीं हो रहा है, वजन महसूस नहीं हो रहा है? लोड होता है वजन। Meena looked at him in wonder. तो मीना ने आश्चर्य से उस आदमी की तरफ देखा। वंडर का मतलब होता है आश्चर्य। She could not understand him. तो मीना उस आदमी की बात को समझ नहीं सकी। अंडरस्टैंड होता है समझना। Her brother was enable to walk. Meena का जो भाई था वो चल नहीं सकता था। अनेबल टू वॉक होता है जो चल ना सके। मीना आस्क्ड, तो मीना ने पूछा, वजन, लोड? ऑफ कोर्स नॉट, बिल्कुल भी नहीं। ऑफ कोर्स नॉट, बिल्कुल भी नहीं। He is my brother, ये तो मेरा भाई है। तो बच्चों, मीना को उसका वजन महसूस क्यों नहीं हो रहा था? क्योंकि मीना अपने भाई से बहुत प्यार करती थी, इसलिए मीना को अपने भाई का वजन बिल्कुल भी महसूस नहीं हो रहा था। और ये जो स्टोरी है वो बेस्ड है एक स्टोरी पर जिसको लिखा है सनत कुमार भट्ट ने। अब इस स्टोरी में जो न्यू वर्ड्स हैं उनको देखते हैं। इसमें है अंडरस्टैंड, समझना, क्लाइम्ड, चढ़ना, होली, पवित्र, स्लोली, धीरे से, सॉरी, माफ़ी मांगना, लोड, लोड होता है वजन। Now reading is fun. अब यहाँ पर आपके लिए कुछ क्वेश्चंस हैं, पहले हम इन क्वेश्चंस को देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, where were the people going? लोग कहाँ जा रहे थे? The people were climbing a small hill to go to a holy place. लोग एक छोटी पहाड़ी पर चढ़ रहे थे ताकि वे एक पवित्र स्थान पर जा सके। सेकंड है, what did the man say to Meena? आदमी ने मीना से क्या कहा? The man said to Meena why she was carrying the load of a boy on her back. आदमी ने मीना से कहा था कि उसने एक लड़के का वजन अपनी पीठ पर क्यों उठा रखा है। Why do you think Meena carrying her brother?
आपको क्या लगता है मीना ने अपने भाई को क्यों उठा रखा था? Meena was carrying her brother because he was enable to walk and loved him. Meena ने अपने भाई को इसलिए उठा रखा था क्योंकि वह चल नहीं सकता था और मीना उससे बहुत प्यार करती थी। नेक्स्ट है talk time. Choose the correct answer. नीचे आपको कुछ क्वेश्चन आंसर दे रखे हैं, उसमें से आपको करेक्ट आंसर चूज करना है। What went up the hill? पहाड़ी तक क्या जाता था? पहाड़ी तक जाता था अ पाथ, अ स्ट्रीट नहीं, अ रोड नहीं, अ रेल लाइन नहीं। What is the name of the girl in the story? Story में जो लड़की थी उसका नाम क्या था? उसका नाम था मीना। नीना नहीं, बीना नहीं और सीमा भी नहीं। How old was Meena? Meena की उम्र क्या थी? मीना की उम्र थी twelve year. How old was Meena's brother? जो मीना का भाई था उसकी उम्र क्या थी? उसकी उम्र थी चार साल, फोर ईयर। नेक्स्ट है let's write. Fill in the blanks using the correct given words. नीचे आपको फिल इन द ब्लैंक्स दिए गए हैं, साथ ही आपको कुछ वर्ड्स भी दिए गए हैं। आपको सही वर्ड को फिल इन द ब्लैंक्स में फिल करना है। फर्स्ट है the boy fell in the pit. Pit होता है गड्ढा, फेल का मतलब होता है गिरना। जो लड़का था वो गड्ढे में गिर गया। सेकंड है I sip hot milk. Sip होता है किसी चीज़ को पीना। मैंने गरम दूध पिया। The kid is in the cot. Cot होता है एक छोटा सा बिस्तर जहाँ पर बच्चे सोते हैं। तो बच्चा, किड होता है बच्चा। बच्चा कहाँ पे है? बच्चा कोट में है। My toy is in the box. मेरा जो खिलौना है वो बॉक्स में रखा है। नेक्स्ट है the lion is in the den. जो लायन है वो डेन में है। डेन होते हैं लायन की गुफा। The cat runs after the rat. Rat के पीछे, चूहे के पीछे बिल्ली भागती है। I sit on the rug. Rug होते कोई कालीन जो कि किसी रूम वगैरह में बिछी हुई हो। मैं कालीन के ऊपर बैठा हूँ। नेक्स्ट है fill in the blanks with the opposites of the underlined word given in the sentence. नीचे आपको कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, वहाँ पर आपको एक वर्ड दिया गया है जिसको अंडरलाइन किया गया है, उसका अपोजिट आपको खाली जगह पर लिखना है। फर्स्ट है the rat run in when the cat run out.
जो फर्स्ट वर्ड है वो है इन, इनका अपोजिट होता है आउट। सेकंड है the lion is big but the ant is small. Third है the giraffe has a long neck, giraffe की गर्दन लंबी है बट आउल्स आर शॉर्ट, लेकिन जो उल्लू होते हैं उनकी गर्दन छोटी है। The sun appear in the day and the moon at night. The tea is hot but the water is cold. Trees are tall but the bushes are short. Ram was sad but Radha was happy. तो जो फर्स्ट वर्ड है इन, इनका अपोजिट होता है आउट। सेकंड है बिग, बिग का अपोजिट स्मॉल, लॉन्ग का अपोजिट होता है शॉर्ट, डे का opposite night, hot, cold, tall, short, sad, happy. तो यहाँ पर हमको अपोजिट वर्ड्स फिल करने हैं। नेक्स्ट है टीम टाइम। टीम टाइम में आपके लिए कुछ क्वेश्चंस हैं, पहले हम इन्हें देखते हैं। फर्स्ट है what are the difficulties that a child who can't see will face. कौन सी परेशानियाँ एक बच्चा फेस करेगा जो बच्चा कुछ देख नहीं सकता। तो जिस बच्चे को कुछ दिखाई नहीं देता बच्चों, वो क्या-क्या परेशानियाँ फेस करेगा। He will not be able to play with other children, दूसरे बच्चों के साथ वो खेल नहीं पाएगा। He will face problem in crossing the road, road को क्रॉस करने में उसको परेशानी होगी। फिर he will not be able to watch television, TV भी वो नहीं देख पाएगा। He will not be able to work on computer, और कंप्यूटर पर भी वह काम नहीं कर पाएगा। सेकंड है would you help a child who can't walk to school, क्या तुम ऐसे बच्चे की हेल्प करोगे जो स्कूल तक नहीं चलकर जा सकता। Yes, I would definitely help such a child, कि हाँ मैं बिल्कुल ऐसे बच्चे की मदद करूँगा। थर्ड है how can you help such a child and make the child feel as one of you, ऐसे बच्चे की मदद तुम कैसे करोगे ताकि उसको भी ऐसा ही फील हो कि वो कुछ अलग नहीं है, वो भी तुम्हारे जैसा ही एक बच्चा है। इसका आंसर है I will give him my support so that he may not feel any problem in reaching the school. मैं उसको अपना सपोर्ट दूंगा ताकि उसको कोई भी परेशानी फील ना हो स्कूल जाने में। I will talk with him like a good friend, और एक अच्छे दोस्त की तरह उससे बातें करूँगा। I will laugh with him, मैं उसके साथ हंसूंगा। In this way I will make him feel one of us, और इस तरीके से मैं उसे अपने जैसा ही फील कराऊंगा। इस तरीके से उसको ऐसा नहीं लगेगा कि वो हमसे कुछ अलग है, उसको भी ऐसा लगेगा कि वह भी हमारी तरह ही एक नॉर्मल बच्चा है।
नेक्स्ट आपके लिए एक एक्टिविटी है। यहाँ पर आपको एक गेम खेलना है। आपको क्या करना है? Blindfold a child with a cloth. एक कपड़े की सहायता से एक बच्चे को ब्लाइंड फोल्ड करना है। वो कपड़ा उस बच्चे की आंख पर आपको बांध देना है। He or she must try to catch the other children. फिर वो बच्चा दूसरे बच्चों को पकड़ने की कोशिश करेगा। However is caught has to be blindfolded next. और जो भी बच्चा पहले पकड़ा जाएगा फिर उसको ही ब्लाइंड फोल्ड किया जाएगा। तो ऐसे ही ये गेम चलता रहेगा। ओके बच्चों, ये हमारा चैप्टर हो गया है। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके बच्चों, बाय।